हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस तरीके की केरला म्यूरल पेंटिंग और वो भी पोस्टर कलर के साथ में हम कैसे बनाएं, ये मैं बनाना सिखाऊंगी। और मेनली हम इसको सबसे पहले इजी वे में ड्राइंग सिखाऊंगी कि हम किस तरीके से फेस ड्राइंग करें। इसके लिए देखिए मैंने ए फोर साइज़ की शीट ली है और इसकी जो विड्थ है वो 21 सेंटीमीटर है, उसका जस्ट हाफ लिया है ये मैंने, साढ़े दस पर निशान लगाया है और साढ़े दस पर ऊपर और नीचे हम दोनों तरफ निशान लगाएंगे ताकि हमारी लाइन एकदम स्ट्रेट आए। और उस निशान से हम एक माइनस रखेंगे, मतलब साढ़े नौ पर, और नीचे की तरफ साढ़े ग्यारह, ताकि हम हल्का सा ये टिल्टेड लाइन ड्रॉ कर सकें, क्योंकि हमारे जो कृष्णा जी का फेस होगा वो हल्का सा टिल्ट है। अब इसी पर हम सीधी लाइन ड्रॉ करने के बाद में एक एक सेंटीमीटर पर निशान लगा लेंगे, चौदह सेंटीमीटर तक, चौदह पंद्रह जो भी आप लगाना चाहें हमने, और इसमें मार्किंग भी कर लेंगे। और जब हम लाइन भी वर्टिकल जो हम लाइन डालेंगे वो भी, सॉरी वर्टिकल नहीं हॉरिजॉन्टल जो भी हम लाइन डालेंगे उसको भी हल्का सा टिल्ट रखेंगे। और पहले एक बेस लाइन ड्रॉ करने के बाद में दोनों तरफ आप उसी लाइन से निशान लगाते जाइए ऊपर और नीचे, और ये निशान हम दोनों तरफ लगाएंगे ताकि हमारी लाइन बिल्कुल एक से उसमें चलें। अगर हमारी लाइन एक से उसमें आएंगी तो हमारी वो सारी आईज नोज लिप्स पर सब एक से आएंगे। अब हमने ये लाइनें बहुत ही हल्की बहुत ही हल्की ड्रॉ करनी है ताकि अगर हम जब हम इरेज करें तो उसमें पीछे छपे ना, जब हम इरेज करें तो बिल्कुल क्लीन हो जाए। और उसके लिए आप ये वाली इस तरीके की जो हमारी लेड पेंसिल आती है उसको अगर आप करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और उसमें हम बिल्कुल बिना प्रेशर के साथ ये लाइन ड्रॉ करेंगे। अब इसके बाद हम जो हमने सिक्स नंबर पर की जो लाइन है वहाँ से एक एक सेंटीमीटर की दोनों तरफ हम स्ट्रेट लाइन नीचे की तरफ ड्रॉ करेंगे। ये हमारा नोज़ का पार्ट बनेगा। अब सिक्स नंबर की लाइन से हम फोर सेंटीमीटर और एक फाइव सेंटीमीटर तक हम एक लाइन खींचेंगे, लेकिन फोर सेंटीमीटर पर भी हम एक निशान लगाएंगे। ये राइट और लेफ्ट आपको दोनों तरफ काम करना है। ये हमारी आईज यहाँ पर हम ड्रॉ करेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास एक बॉक्स टाइप का बन गया है। अब उस बॉक्स में हम आईज ड्रॉ कर देंगे और जो फाइव नंबर वाली आई जो लाइन है उस पर हम एक आईब्रो ड्रॉ करेंगे। सेम चीज़ हम लेफ्ट साइड में भी करेंगे।
अब यहाँ पर बनाने के लिए थोड़ा सा इजी इसलिए हो जाता है क्योंकि हमने जैसे जितना डिस्टेंस हमने राइट में रखा है, वैसा ही हम सेम लेफ़्ट में रखेंगे और उसी तरीके से ही हम उसको ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे। और पेंसिल अगर आप हल्की चलाएँगे तो आप इरेज करेंगे तो वो क्लीन हो जाएगा, इसलिए पेंसिल हमेशा ड्रॉ करते समय हल्की चलानी चाहिए। अब देखो ये इस तरीके से आप मुझे भी देख रहे हो कि मैं जैसे मैंने राइट में मेजर किया है, जैसे मैंने राइट में बनाया है वैसा ही मैं लेफ़्ट में बना रही हूँ। अब देखो ये ऐसे थोड़ी सी मार्किंग कर लेते हैं, जैसे हमने इधर से हमारा ये नीचे से यहाँ पे लिया, फिर हमने साइड से ये यहाँ तक हमने पूरा ऐसे, ये देखिए यहाँ पे राइट में फिर लेफ़्ट में ऐसे हम इसको थोड़ा सा ध्यान से बनाते जाएंगे तो बन जाता है। थोड़ी सी प्रैक्टिस की भी ज़रूरत होती है, तो प्रैक्टिस तो मेन होती ही है ड्राइंग में, सबसे ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे तो वो बनता चला जाता है। अभी देखो इसमें भी हम अब इसके बाद आईज़ बनाएंगे, अंदर के आई बॉल बनाएंगे। आई बॉल में भी आप निशान लगा सकते हैं। यहाँ पर हमने सेंटर में तिलक के लिए किया है। अब ये हम तिलक बना दिया है और इसके बाद हम ये बनाएंगे यहाँ पर नोज़। नोज़ में हमने ये नीचे की तरफ इस तरीके से कर्व करके हम बना देते हैं तो ये बहुत इजी रहता है। और इसके बाद में हम बनाएंगे लिप्स। ये थोड़ा सा पार्ट मेरा कट गया है। अब देखिए साइड में हम यहाँ पर थोड़ा सा आइज के हमने साइड से जितना हमने राइट में छोड़ा है एक तरीके से मार्किंग लगा लेंगे। उसमें क्या है आपको ये पूरा ड्रॉ करना आ जाएगा। साइड का आपका जो आउटर वाली लाइन है वो भी हमारी छोटी बड़ी हो जाती है, तो उसके लिए भी हम सेम चीज़ फॉलो करेंगे। ये देखो ये अब मैंने कृष्णा जी का पूरा ये फेस ड्रॉ करके दिखाया हुआ है। और इसमें अब आउटर वाला पार्ट तो बहुत ही इजी है, आप बना सकते हैं बड़े आराम से। अगर आपको ये सारी चीज़ें भी सीखनी है तो मैं इसमें भी छोटी छोटी videos आपके साथ शेयर करूँगी, आप उसको देखिएगा। और मेरी वीडियो आप विदाउट स्किप करे देखेंगे तो छोटे छोटे ट्रिक्स जो होती हैं, जो कि यूट्यूब चैनल पर बहुत रेयर ही होते हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अभी देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये मैंने ब्लू कलर लिया है और ये यहाँ पर मैंने कैमलिन के आर्टिस्ट कलर यूज़ किए हैं, पोस्टर कलर।
पोस्टर कलर को आप कभी भी जब पेपर पे आप करते हैं, फिल करते हैं, तो हमेशा उसको एक कलर पैलेट में बना लेना चाहिए और उसमें जितना भी आपको पानी डालना है उतना पानी एक बार में मिलाकर, एक क्वांटिटी में कलर मिलाकर तब उसको आप करेंगे तो उससे पैचेस नहीं आते हैं। आप पानी ज़्यादा लगाते हैं इसलिए उसमें पैचेस आ जाते हैं। पोस्टर कलर में आ, पानी की क्वांटिटी इतनी होनी चाहिए कि आपका कलर ना तो बहुत पतला हो और ना ही बहुत ज़्यादा थिक हो। अब यहाँ पर मैंने नोज़ वाले पार्ट में हल्का सा लाइट कलर किया है क्योंकि हमारी नोज़ उभरी हुई होती है तो वहाँ पर हमारा लाइट कलर होता है। और इस तरीके से ये मैंने बिल्कुल सिंपल वे में किया है। इसका एडवांस भी मैं अब आपके पास बहुत ही जल्दी शेयर करूँगी और वो मैं कैनवस पे बनाऊँगी। और कैनवस हम घर पे भी कैसे बना सकते हैं उसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर करूँगी। और अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ और पूछना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए और मुझे ये भी बताइएगा कि आपको ये बनाने का मेरा तरीका कैसा लगा, क्योंकि आप सब लोग कमेंट करते हैं तो हमें एक मोटिवेशन मिलता है और फिर नए नए आइडियाज़ भी आते हैं और मैं आपके साथ शेयर भी करूँगी। इसलिए आप मेरे चैनल को फॉलो ज़रूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो कीजिए। अब देखो, इसमें आप एक उसी डायरेक्शन में हम जब कलर करते हैं तो हमारा कलर एकदम नीटनेस के साथ होता है और वो होता चला जाता है, वो अच्छा लगता है। आपको सिंपली कलर ब्रश में लेना है और आपको अप्लाई करना है, दैट्स इट. और इसके अलावा कुछ नहीं करना होता इसमें। जो हमारी पेपर पे जो हम ड्राइंग करते हैं बेसिक, ये बेसिक मैंने आपको जो केरला म्यूरल पेंटिंग एक मेरा था कि मैं छोटे बच्चों को भी सिखाऊं, क्योंकि Madhubani painting, Kerala mural painting, Warli painting, ये सारी पेंटिंग ऐसी हैं जो आपको हॉलीडे होमवर्क में मिलती हैं। इसको बनाना बहुत ही इजी है। आपको अगर इसको बनाने में कोई दिक्कत होती है, कोई आपको प्रॉब्लम आती है तो वह कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं आपकी वो प्रॉब्लम भी सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूँगी।
यहाँ पर देखिए मैंने जहाँ पर डार्क कलर है वहाँ पर डार्क कलर अप्लाई किया है और जहाँ पर लाइट कलर अप्लाई करना है वहाँ पर लाइट कलर किया है और दोनों को ना मिक्स भी किया है। मिक्स करने से क्या होता है कि वो एक शार्प लाइन जो होती है वो अच्छी नहीं लगती है और आप थोड़ा सा लाइट और डार्क की शेडिंग करते हुए ये करेंगे तो बहुत सुंदर लगेगा। देखिए इस तरीके से आपको कलर फिल करना है ओनली। अभी आप स्टार्टिंग बेसिक वाला काम कर रहे हैं तो आप एक बार इस तरह से करके देखिए और यहाँ पर हम ब्रश को खड़ा करके चलाते हैं तो हमारी लाइन पतली बनती है। आप आईब्रो बनाइए। ब्लैक कलर में मैंने थोड़ा सा ब्लू कलर भी इसमें मिलाकर आईब्रोज बनाई हैं और अंदर मैंने आईबोल में ब्लैक कलर ही किया है। ब्लैक में थोड़ा सा मैंने ब्लू भी मिलाया है इसमें और इसमें सेंटर वाले पार्ट में हल्का सा वाइट कलर भी छोड़ते हैं। वो हम पेपर का ही छोड़ देंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। और इस तरीके से हम ये आइज़ भी बना लेंगे और आइज़ के बिल्कुल कॉर्नर में यहाँ पर रेड में थोड़ा सा पानी ही ज़्यादा सा मिलाकर और इसमें ज़रा ज़रा सा, सा हम कर देते हैं, बिल्कुल नेचुरल आइज़ लगती हैं। और इस तरीके से आप ये पूरा फेस बना लेंगे। अब आती है ज्वेलरी की बारी। ज्वेलरी में मैंने येलो में ऑरेंज कलर मिलाया है। हाँ, येलो और ऑरेंज कलर, क्योंकि मुझे डीप येलो थोड़ा सा ऑरेंज में लाइट कलर और जो डार्क येलो टाइप का होता है उस तरीके से करना था। यहाँ पर मैं इस रेड कलर से इसकी आउटलाइनिंग करूँगी और आउटलाइन करते समय जब आपको पतली लाइन ब्रश के साथ में ड्रॉ करनी है तो आपको खड़ा ब्रश चलाना चाहिए और खड़ा ब्रश चलाएंगे आप तो इस तरीके से आपकी पूरी लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने बिल्कुल बेसिक बताया है क्योंकि जो ज्वेलरी और इस ये सारी चीज़ें केरला म्यूरल में जो होती हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होती हैं और उसमें ये थोड़ा सा बेसिक वाला मैंने अपने थोड़ा सा माइंड से बनाया है। नेक्स्ट टाइम में मैं कैनवास पे आपको एक्रेलिक पेंट से करके दिखाऊंगी, वो भी बहुत सुंदर लगता है। यहाँ पे मैंने इसी तरीके से ये सारी ज्वेलरी बना ली है। ज्वेलरी बनाने के बाद लोटस में भी मैंने व्हाइट और रेड की शेडिंग करके डार्क रेड से मैंने इसमें बाद में शेड दिया था, तो ये इस तरीके से बन जाता है। नीचे भी यहाँ पर दो लोटस बनाए हैं मैंने, दो लोटस में भी मैंने कलर करके और स्काई ब्लू से नीचे का वाटर वाला सीन वेव शेड में बनाया है। नॉर्मली सिंपल फिल कलर कर दिया है और उसके ऊपर डार्क ब्लू से मैंने शेडिंग कर दी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट जरूर करें और आप ड्रॉ करके देखिएगा, ड्रॉ करके आपको कैसा लगता है। अगर कोई भी क्वेरी है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें। इसी तरह की वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.